वेलो फ्रेंट्स वेलकम टो बैक मैचेनल शमास कारणर उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग स्वस्त होंगे सुरक्षित होंगे और खुश होंगे अपना और अपनों का ध्यान बहुत अच्छे से रगभी रहे होंगे तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में हम बात करेंगे बैली सा लाइट इसकिन क्रेम के बारे में बैली सा लाइट इसकिन को इवन करने के लिए या फिर इसकिन को लाइटन वाइटन और ब्राइटन बनाने के लिए बनाई गई है इसमें B-Tero White 10% में यूज किया गया है इसमें नियसिनेमाइड का यूज किया गया है नियसिनेमाइड पिमपल्स के कारण या किसी और रीजन से हमारे स्किन के जो पोर्ट से वो बड़े हो गए हैं या फिर हमारी स्किन कुछ लूज पड़ गई है तो इसकिन पोर्ट को बंद करने और स्किन को टाइट करने का काम करता है और B-Tero White जो है वो हमारी स्किन के टोन को यानि के कलर को फेर करने का काम करता है ये जो इंग्रेडियन्ट है हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं इसमें किसी भी प्रकार का स्ट्राइट का प्रियोग नहीं किया गया है ये क्रीम बिल्कुल ही सेफ क्रीम है और सेफ इंग्रेडियन्ट से बनाई गई है लोड़ने के बाद आप इसकिन टोन फिर से डार्क नहीं होती मेल फीमेल कोई भी इसको ठारा के बाद यूज कर सकता है आप इसको दिन में भी इस्तमाल कर सकते हैं और रात को सोने से पहले भी ये बिल्कुल ही सेफ क्रीम है और इस स्किन को बिल्कुल भी नुकसान नहीं पहुचा जब दीरे दीरे आप इसको इसको इस्तमाल करना शुरू करते हैं तो ये आपके स्किन के कलर को जो है दीरे दीरे फेयर करने शुरू कर देती है और जो है ये जिस तरह से आपके स्किन मे मेलनین का बनने के कारण जो है इसकिन डार्क होने लगती है तो यह उसको भी कम कर देती है जिससे कि आपकी इसकिन का कलर जो है बहुत ही लाइट दिखता है और बहुत ही फेर हो जाता है फेस को वाश करने के बाद थोड़ी सी क्वाइंटिटी में क्रीम जो है वो थोड़ी सी क्वाइंटिटी में लेनी है और अपने पूरे फेस पर लगा के अच्छे से मसाज करनी है जब तक वो इसकिन के अंदर अब्जर्ब ना हो जाए और ध्यान रहे कि रात को सोने से पहले इसका स्वाल जरूर करना है तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपके लिए हैलफल रही वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यों वोचिंग रेंड